हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा और उम्मीद करता हूं सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनों के साथ होंगे और जबरदस्त होंगे। तो मैं भी आपसे ये उम्मीद करता हूं कि बिल्कुल आप भी ऐसे ही अपनी तैयारी करते रहें। आज के सेशन की बात करें, आज का सेशन बहुत ही बेहतरीन रहने वाला है और उस सेशन में आज हम देखने वाले हैं general finance and accounts rule. General finance and accounts rule की हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। मुझे G S G F and R पढ़े काफ़ी टाइम हो गया है, तो टाइम को बिल्कुल बचा के रखिए बेहतरीन तरीके से और किसी प्रकार से आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। तो जल्दी से मेरे साथ जुड़ जाइए मेरे सभी नौजवान साथी, फटाफट फटाफट तरीके से आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ सभी, फटाफट लाइक शेयर करो एक बार जल्दी से, जल्दी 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 फटाफट लाइक शेयर कर दो भाई। हाँ, very good very good very good. करें शुरू। नमस्कार, राम राम, राधे राधे। चलो तो लोग कर देते हैं शुरू। राधे राधे भाई, आ जाओ। पहला क्वेश्चन, पहले तो टेस्ट सीरीज किसी ने ज्वाइन नहीं कर रखी, टेस्ट सीरीज जल्दी से ज्वाइन कर लें और प्रैक्टिस पेपर करते रहें। इकतीस टेस्ट पेपर है, इकतीस गुना ट्वेंटी फाइव, मतलब ये मान लो आप साढ़े सात सौ से प्लस क्वेश्चन आपको मिलेंगे एक सब्जेक्ट के, प्रत्येक यानी बारह सब्जेक्ट है तो प्रत्येक सब्जेक्ट के साढ़े सात सौ प्लस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपको वहां पर। इसके लिए आपको टेस्ट सेक्शन पर जाना है, CLASS24 की मोबाइल एप्लीकेशन पर, वहां से आप जाइए JUNIOR ACCOUNTANT के सेक्शन में और इकतीस पेपर, पेपर सेकंड के इकतीस पेपर फर्स्ट के आपको यहां से देखने को मिलेंगे। तो आज ही इसे अपनी प्लेलिस्ट का हिस्सा बना लीजिए। सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम GF AND AR किन नियमों के पूरक नियम हैं? क्वेश्चन नंबर एक बताइए। सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम general finance and accounts rule किन नियमों के पूरक नियम है? मैंने आपको बहुत सारी चीजें पढ़ाई थी, तो अब जल्दी से जवाब देने का समय आ गया है, फटाफट बताओ इसका सही जवाब क्या होगा। हाँ, वेरी गुड। किसके पूरक नियम है? हाँ, चाय पियो बेटा आराम से। हाँ ठीक है, तो देखिए कोषागार नियमों के किसके पूरक हैं? यह कोषागार नियमों के हाँ सर यूपीएसएससी ऑडिटर के बारे में बताएं कुछ। बिल्कुल हिमांशु, वेट एंड वॉच, बताते हैं, अभी सारी चीजें बताऊंगा, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है, सारी चीजों के बारे में यहां पर बात करेंगे। तो देखो यह नियम प्राप्ति किसकी बात कर रहे हैं, यह नियम किसकी बात कर रहे हैं? प्राप्ति, अभिरक्षा यानी कस्टडी, भुगतान के संदर्भ में प्राप्ति, अभिरक्षा एवं भुगतान के संबंध में, भुगतान के संबंध में कोषागार नियमों, कोषागार नियमों की बात यहां पर चलेगी। कोषागार नियमों के प्रति क्या होते हैं? कोषागार नियमों के पूरक नियम होते हैं। नियम नंबर एक, ये किसमें बताया गया है? नियम नंबर एक में बताया गया है, जहां पर प्रस्तावना की बात की गई है। जहां पर किसकी बात की गई है? जहां पर प्रस्तावना की बात की गई है वहां पर इसे बताया गया है, जहां पर प्रस्तावना की बात की गई है। ठीक है, हाँ, और सबसे बड़ी बात बता दूं, ये जो नियम है ना, ये राज्यपाल द्वारा जारी कार्यकारी अध्यक्ष हैं। क्या? कार्यकारी अध्यक्ष हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ो। सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम प्रथम बार कब जारी किए गए? सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम प्रथम बार कब जारी किए गए? फर्स्ट टाइम उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ पचपन में, बताइए। हाँ very good very good very good, हाँ रेगुलर रहेंगे। तो ये उन्नीस सौ बावन में सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम प्रथम बार कब लागू हुए? प्रथम बार उन्नीस सौ बावन में। प्रथम बार कब? उन्नीस सौ बावन में इन्हें लागू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ ये ठीक है। सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम जो राजस्थान सरकार द्वारा व्यय एवं राजस्व प्राप्ति के लिए बनाए गए हैं, यह किस रूप में प्रसारित हैं? राजस्थान के राज्यपाल द्वारा जारी एक कार्यकारी आदेश कहे जाते हैं, विधानसभा द्वारा पारित अध्यादेश है यह, ये संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरासी दो के द्वारा जारी एक आदेश है, या उपरोक्त में से कोई भी नहीं है। वेरी गुड दोस्तों, जल्दी से बताओ क्या जवाब होगा। Well done guys, very good very good very good.
हाँ, तो सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम, general finance and accounts rules क्या हैं? General finance and accounts rules क्या है दोस्तों? देखिए यूपीपीएससी, क्या यूपी के अंदर सहायक लेखा अधिकारी की वैकेंसी निकली थी, ठीक है, उसकी एग्जाम्स भी कंडक्ट होने वाली है। अगर आप में से किसी ने वहां पर फॉर्म भरा हो तो वहां पर एक चीज लिखी हुई है सामान्य लेखा नियम, ठीक है, ठीक है, वो भी ऐसे ही है। जो यूपी का जो कैडर है, यूपी का जो स्टेट है, उस स्टेट के जो नियम है, हर स्टेट के अलग-अलग रूल्स हैं, ठीक है, क्योंकि राज्यपाल के द्वारा जारी किए गए कार्यकारी अध्यक्ष हैं, कोई संसद या विधानसभा संसद द्वारा पारित नहीं है, तो वहां के जो नियम हैं, वहां के किस किस प्रकार के नियम हैं। अपने यहाँ पर महिलाओं को 180 दिन का अवकाश दिया जाता है, वहां 135 दिन का दिया जाता है। ऐसी कुछ ऐसी जो बातें हैं तो वहां के नियम अलग हैं, वो आपको वहां से देखने होंगे। तो ये राज्यपाल के, राजस्थान के राज्यपाल द्वारा जारी एक कार्यकारी आदेश है। आपसे एक ऐसा प्रश्न सिंपल सा पूछ ले करंट के हिसाब से, वर्तमान में राजस्थान का राज्यपाल कौन है, बताएगा कोई मुझे? वर्तमान में राजस्थान का राज्यपाल, बेसिक सा क्वेश्चन पूछा है मैंने आपसे, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ। सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम को कितने खंड में विभाजित किया गया है? सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम को कितने खंडों में विभक्त किया गया है? एक खंड, दो खंड, तीन खंड या चार खंड, बताओ जल्दी से। आर्टिकल 309, वाओ बढ़िया, बहुत बढ़िया, जल्दी से बताओ क्या जवाब होगा। हाँ कलराज मिश्र जी, ठीक है, तो यहां पर सही जवाब क्या है? हाँ, सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम को कितने खंड में विभाजित किया गया है? एक खंड, दो खंड, तीन खंड या चार खंड, जल्दी से बताओ। हाँ, तो सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियमों को किसी का जवाब नहीं आया अभी तक, तो याद रखिएगा इनको कितने खंडों में विभक्त किया गया है? तीन खंड में विभक्त किया गया है। सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम को तीन खंड में विभक्त किया गया है। फुल्ली प्रैक्टिस, फुल्ली प्रैक्टिस कराऊंगा आपको, कम से कम भी नहीं तो इसके हजार क्वेश्चन, कितने? एक हजार question. General finance and accounts rule के आपको एक हजार क्वेश्चंस करवाने वाला हूं मैं, ठीक है। ठीक है, मैं किधर से पूछ पाछ के सर्च करके बताता हूं आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। महालेखाकार का कार्य, कार्य नहीं होता है। महालेखाकार, महालेखाकार का क्या कार्य नहीं होता है? सरकार के लेखे रखता है, नहीं होता है, एक नहीं है। कार्यालय की रोकड़ बही संधारित करता है, कार्यालय के लेखों की अंक अंकेषण करता है और विनियोग लेखे तैयार करता है। एक जो ऑडिटर होता है ना, एक मतलब जो अकाउंटेंट जनरल होता है, उसका क्या मामला है बताइए। हाँ, ये लेखा और अंकेसा का एक ऐसा कार्यालय जो राजस्थान सरकार का लेखा रखता है, ठीक है। तो देखो क्या क्या है, ये देखो यहां पर बात करें नियम नंबर दो, ध्यान से सुनना, नियम नंबर दो, नियम नंबर दो का एक, यहां पर परिभाषा दी गई है महालेखाकार की। यहां किसकी परिभाषा दी गई है? यहां महालेखाकार की परिभाषा दी गई है। नियम नंबर दो एक, यहां पर किसकी परिभाषा दी गई है? यहां पर महालेखाकार की परिभाषा दी गई है। कार्यालय की रोकड़ भी संधारित करता है, इतना छोटा काम नहीं करेगा, ठीक है। यहां पर हाँ, यहां पर एक चीज देखो, सरकार का महालेखाकार सरकार का विनियोग लेखा, कौन सा लेखा? विनियोग लेखा जो है उसे भी मेंटेन करता है, विनियोग लेखा है उसे मेंटेन करता है, यानी कि उसे तैयार करता है। डेली शाम को चार बजे पहुंच जाना। फिर कह रहा हूं जनरल फाइनेंशियल अकाउंट्स रूल के एक हजार क्वेश्चंस करवाने वाला हूं। कितने क्वेश्चन? एक हजार। उसके बाद कुछ नहीं, ठीक है, कुछ नहीं, बस पढ़ते रहिए आप सभी लोग, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। राजस्थान सरकार के लेखे कौन सी संस्था रखती है? महालेखाकार राजस्थान, नियंत्रक एवं महालेखाकार परीक्षक, वित्त विभाग या कोषालय? बताइए, राजस्थान सरकार के लेखे कौन सी संस्था रखती है? राजस्थान सरकार के लेखे कौन सी संस्था के द्वारा रखे जाते हैं? जल्दी से जवाब दीजिए। हाँ हाँ, रेगुलर पढ़ते रहो, मैं आपको पहले भी कहा था रेगुलर पढ़ते रहो। अगर आप ऐसे अगर इधर उधर होंगे ना तो भैया मामला सेट नहीं होगा, फिर तो फिर शहीद हो जाओगे तुम लोग। इतना जो तुमको पढ़ाया है ना वो सब सबकी मिट्टी पलीत हो जानी है, कोई मतलब वाली बात यहां पर नहीं निकलेगी। तो महालेखाकार राजस्थान, महालेखाकार राजस्थान के द्वारा क्या राजस्थान सरकार के लेखे कौन सी संस्था रखती है? और जांच का काम भी किसका है? और लेखों की जांच का काम भी किसका है? महालेखाकार। कैग कौन सी संस्था है? सीएजी। सीएजी की फुल फॉर्म पूछी गई है यहां पर। सीएजी की full form chief accountant general, controller and auditor general, controller and accountant general और चीफ ऑडिटर जनरल। कैग की फुल फॉर्म, सीएजी, कैग की फुल फॉर्म बताइए।
केग की फुल फॉर्म क्या है? हाँ, सीएजी कैग की फुल फॉर्म क्या है? सभी साथियों को शेयर कर देना कि भैया वापस एमसीक्यू क्लासेस प्रारंभ हो चुकी है। हाँ, तो आंसर क्या है? कंट्रोलर ऑडिटर जनरल। ये भैया क्या करता है? यह सरकारी संस्थाओं की जांच करता है। सरकारी संस्थाओं, सरकारी संस्थाएं जो है ना, सरकारी संस्थाओं में ऑडिटर की नियुक्ति करता है। और जो ऑडिटर इसे, ऑडिटर जो सीएजी को रिपोर्ट देगा, किसे देगा रिपोर्ट? ये किसको देगा? सीएजी राष्ट्रपति को देता है। उसी प्रकार जो हमारे एजी, ओजी, लेजी, सुनोजी, एजी किसको देते हैं? एजी रिपोर्ट राज्यपाल को देते हैं। किसको देते हैं? राधे राधे भैया सभी को। और किसे देते हैं? राज्यपाल के सामने प्रस्तुत करते हैं। किसके सामने प्रस्तुत करते हैं? राज्यपाल के सामने प्रस्तुत करते हैं। एजी कौन सी संस्था है जो राजस्थान सरकार का लेखा रखती है? एजी, एजी ऐसी कौन सी संस्था है? ठीक है भाई, तू लग जाना नौकरी, पढ़ ले, ठीक है। एजी मतलब हर प्रकार का क्वेश्चन देखने को मिलेगा, क्वेश्चन कैसे बन सकता है, किस टाइप से बन सकता है। एजी कौन सी संस्था है जो राजस्थान सरकार का लेखा रखती है? अकाउंटेंट जनरल कहते हैं उसको, ऑडिटर जनरल कहते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव जनरल कहते हैं या असिस्टेंट जनरल कहते हैं। आरएस के लिए मॉडर्न हिस्ट्री की क्लास लगाई थी ना बेटा, देख लेना एक बार, दो, दो या ढाई घंटे की स्पीड में करके देख लेना, पूरा मॉडर्न इंडिया तेरा रिवाइज हो जाएगा, आधुनिक भारत। क्वेश्चन देखना फिर पेपर में मजा आएगा। तो उसे ऑडिटर जनरल नहीं कहते हैं, गलती मत कर देना, उसे अकाउंटेंट जनरल कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? ऑडिटर जनरल नहीं, उसे अकाउंटेंट जनरल कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसे? अकाउंटेंट जनरल के रूप में हम जानते हैं। किसके रूप में जानते हैं? अब देखो आ गई ना, राजेश ने कर दी गलती, राजेश चला गया ऑडिटर पर, इसका एक परसेंट गलत हो गया, तीन नंबर गलत हो गए। लाला ऐसे कैसे व्यवस्था बैठेगी रे टिंगर। राजस्थान सरकार के विनियोग लेखे कौन सी संस्था तैयार करती है? येलो साहब बताओ, राजस्थान के विनियोग लेखे, राजस्थान के विनियोग लेखे कौन सी संस्था तैयार करती है? राजस्थान के विनियोग लेखे कौन सी संस्था तैयार करती है? महालेखाकार, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, कोषाधिकारी और वित्त विभाग। राजस्थान के विनियोग लेखे तीन नहीं सर चार है रे, सॉरी काहे की बात कर रही है?
हाँ चलिए आगे बढ़िए। तो देखो क्वेश्चन शानदार है, अब तुम्हें सारी चीजें समझा दी मैंने, तो देखो यहां पर आपको आंसर देने में कोई दिक्कत नहीं होगी। महालेखाकार को आप फटाक से चिपका देंगे, ठीक है। हाँ अरे तीन नंबर ही तो आ जा, वो जो नंबर जो गलत होगा वो भी तो साथ में उसको भाई बना के तो लेके जाएगा ना, भाईचारा तो निभाएगा। सिस्टम आजकल सिस्टम बड़ा चल रहा है ना। चलो तो अपना भी सिस्टम सटासट चलना चाहिए। विनियोग क्या होते हैं, शानदार प्रश्न है। विनियोग क्या होते हैं, विनियोग क्या होते हैं? बजट की प्राथमिक इकाई में निधि का असाइनमेंट, विस्तृत शीर्ष बजट की प्राथमिक इकाई, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर दस का जवाब बताइए, विनियोग क्या होते हैं? एप्रोप्रिएशन। विनियोग को अंग्रेजी में कहते हैं एप्रोप्रिएशन। हाँ विनियोग। अब समझो, ध्यान से जवाब देना, शहीद मत होना, फिर कह रहा हूं शहीद होने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, फिर कह रहा हूं आप लोगों को। हाँ देखो, हम कोई, अब समझ लो मेरी बात पहले, हम कोई पैसा खर्च करेंगे आने वाले भविष्य में, हम कोई पैसा खर्च करेंगे आने वाले भविष्य में, तो हम जो व्यय कर रहे हैं उस व्यय को ध्यान में रखते हुए, उस व्यय को, उस व्यय को ध्यान में रखते हुए प्राथमिक इकाई के रूप में रखी गई धनराशि, प्राथमिक इकाई के रूप में रखी गई धनराशि, प्राथमिक इकाई में निधि का असाइनमेंट, या इसको ऐसे करो, प्राथमिक इकाई के रूप में, प्राथमिक इकाई के रूप में रखी गई, प्राथमिक इकाई के रूप में रखी गई धनराशि, प्राथमिक इकाई के रूप में रखी गई धनराशि, क्या? प्राथमिक इकाई के रूप में रखी गई धनराशि विनियोग कहलाती है। और इसकी परिभाषा है नियम नंबर दो और नियम नंबर दो का दो, एक साथ इन्वेस्टमेंट कर दो, एप्रोप्रिएशन, ठीक है। विनियोग से मतलब है यहां पर appropriation, assigned of fund in the unit of appropriation, यानी भविष्य में को ध्यान में रखते हुए विनियोगों की प्राथमिक इकाई में रखी गई धनराशि क्या कहलाती है? विनियोग कहलाती है। अधिकांश के तो भाई साहब तोते उड़ रहे हैं, कोई ए, चलो ए वालों का सही है, कोई सी बता रहा है, कोई डी बता रहा है, फिर मैसेज भी तुम डिलीट कर देते हो, है ना, खापटो, ऐसी दुनिया नहीं चलने वाली है, ठीक है। हाँ कार्तिक का करेक्ट है भाई, बिल्कुल ठीक है। हाँ पढ़ ले, वापस पढ़ ले। विस्तृत शीर्ष क्या होता है? यहां पर है विस्तृत शीर्ष क्या होता है? अनुदान मांगों के प्रयोजनार्थ विनियोगों की प्राथमिक इकाई, प्राथमिक इकाई में निधि का असाइनमेंट, अनुदान दे दिया या उपरोक्त सभी। विस्तृत शीर्ष क्या होता है? विस्तृत शीर्ष क्या होता है जल्दी से बताओ।
हाँ, विस्तृत शीर्ष क्या होता है? अनुदान मांगों के प्रयोजनार्थ विनियोग की प्राथमिक इकाई। ठीक है भाई, दोनों लैंग्वेज में ले आएंगे। और बता, कल से दोनों में आ जाएंगे, कल से दोनों लैंग्वेज में ला देंगे। तो अनुदान मांगों के प्रयोजनार्थ, अनुदान मांगों के प्रयोजनार्थ विनियोग की जो प्राथमिक इकाई होती है उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है मेरे नौजवान साथियों विस्तृत शीर्ष कहा जाता है। क्या कहा जाता है? विस्तृत शीर्ष कहा जाता है। वाओ। सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम में बैंक से क्या आशय है? सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम में बैंक से क्या आशय है? ठीक है, बैंक से एसबीआई की शाखा जो आरबीआई की एक एजेंट हो तथा आरबीआई एक्ट 1934 के अनुसार कार्य कर रही हो। एसबीआई एक्ट उन्नीस सौ उनसठ धारा दो में परिभाषित अन्य सहायक बैंक जो आरबीआई का एजेंट नियुक्त किया गया हो। आरबीआई एक्ट उन्नीस सौ चौरानवे के अनुसार नियुक्त अन्य बैंक की शाखा जो आरबीआई के एजेंट के रूप में कार्य करे, उपरोक्त सभी। बताओ। और एक चीज यहां पर और जोड़ दो, ई फोकल पॉइंट शाखा, ई फोकल पॉइंट शाखा, ई फोकल पॉइंट शाखा का मतलब क्या है कि बैंक की वह अधिकृत ब्रांच, किसी भी बैंक की वह अधिकृत ब्रांच जो ऑनलाइन कलेक्शन करती है, यानी ऑनलाइन प्राप्तियों का संग्रहण करती है और रिपोर्ट कोषागार को प्रस्तुत करती है। ठीक है, शायद यहां पर अगर कैसा क्वेश्चन नहीं बना है तो मैं एक क्वेश्चन मेरी तरफ से सुनना मेरी बात। बैंक की वह अधिकृत शाखा जो ऑनलाइन प्राप्ति की संग्रहण रिपोर्ट कोषागार को, किसको? ट्रेजरी को, कोषागार को प्रस्तुत करती है। ऑप्शन ऑप्शन में नहीं दूंगा, केवल आपको बताया है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ई फोकल पॉइंट शाखा। क्या होगा? इसका आंसर होगा ई फोकल पॉइंट। क्या होगा? ई फोकल पॉइंट शाखा। राम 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 राम। क्या होगा? ई फोकल पॉइंट शाखा इसे कहा जाएगा। यहां से एक क्वेश्चन और बन सकता है, यहां से एक क्वेश्चन और बन सकता है, याद रखिएगा कि आपसे पूछ ले ई फोकल पॉइंट शाखा संग्रहण रिपोर्ट, संग्रहण रिपोर्ट किसे प्रदान करता है? किसे प्रदान करता है? ये लो दो क्वेश्चन ये और ऐड हो गए। देखो, ऑनलाइन प्राप्ति की संग्रहण रिपोर्ट बैंक की ई फोकल पॉइंट शाखा कोषागार को प्रस्तुत करती है। किसको प्रस्तुत करती है? अरे लिखो यार, क्यों बैठे हो पागलों की तरह? खुद के दो, खुद लिखोगे तो थोड़ा दिमाग में बैठ जाएगा तुम लोगों के। तो ई फोकल पॉइंट शाखा जो है वो अपने संग्रहण की जो रिपोर्ट है वो किसे, किसे प्रदान करती है या किसे सौंपती है या किसे, किसके, किसको प्रस्तुत करती है? कलेक्शन रिपोर्ट जो होती है वो कलेक्शन रिपोर्ट किसको? कोषागार को। किसको? कोषागार को। क्लियर है? अरे सही है मामला। डेली शाम को पांच बजे जुड़ना मत भूलिएगा। राजकीय संव्यवहार ट्रांजैक्शंस, राजकीय ट्रांजैक्शंस के लिए बैंक किस अधिनियम के प्रावधानों की पालना करता है? राजकीय ट्रांजैक्शंस के लिए बैंक कौन से अधिनियमों की प्रावधानों की पालना करता है? उन्नीस सौ चौंतीस, उन्नीस सौ चौवालीस, उन्नीस सौ उनसठ, आरबीआई एक्ट या एसबीआई एक्ट बताओ। हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेल डन। तो सीधी सी बात है, स्टेट बैंक की कोई भी शाखा जो आरबीआई के एजेंट के रूप में कार्य करे तथा आरबीआई एक्ट 1934 का पालन करे, आरबीआई एक्ट 1934 का पालन करे।
आरबीआई एक्ट 1934 का क्या करे भाई साहब, पालन करे। आगे बढ़ते हैं। वाओ, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। ये तो अपने आप में एक विशेष क्वेश्चन है, ये तो अपने आप में एक बिल्कुल विशेष क्वेश्चन है। संचित निधि, आकस्मिक निधि, लोकलेखा निधि और स्थानीय निधि कौन कहां कहां पर है? संचित निधि, आकस्मिक निधि, लोकलेखा निधि। हाँ भाई जितेंद्र जोशी क्या हुआ बताओ, ध्यान से देख लो फटाफट फटाफट एक बार। कोमल, पीयूष, हाँ भाई कांसा, जल्दी जल्दी देख लो। तो देखो संचित निधि दो सौ छियासठ एक में, जस्ट इसके आगे आकस्मिक निधि अनुच्छेद दो सौ सड़सठ दो में, लोक लेखा निधि अनुच्छेद दो सौ छियासठ दो में, और स्थानीय निधि general finance and accounts rule के नियम नंबर दो सौ सड़सठ दो में। काहे की क्लास लगवा दे भाई, ठीक है। तो यहां पर आंसर क्या है, देखो पहले में दो, दूसरे में चार, तीसरे में एक और चौथे में तीन। दो चार एक तीन इसका बिल्कुल। अरे भाई इतने मैसेज मत करे लाला, देख लिया मैंने। प्रशांत पशु परिचर की भर्ती आएगी। अच्छा आज लाइव मिले हो मैं आपको, वरना चल रहा था है रिकॉर्डेड ही, ठीक है। आंसर है यहां पर दो चार एक तीन, दो चार एक तीन, ठीक है। अरे भाई निबंध मत लिखे यार पशु परिचर पे, ठीक है दादा मैं मान गया तेरी बात। हाँ चलो लगवा देंगे, लगवा देंगे, अभी टाइम है लगवा देंगे, ठीक है। इसको ऐसे भी तो याद कर सकते हैं ना आप। आकस्मिकता हमेशा बड़ा भाई निभाता है, तो छोटा भाई दो सौ छियासठ एक में है, बड़ा भाई दो सौ सड़सठ दो में, किसमें दो सौ सड़सठ दो में। चलिए संचित निधि कंसोलिडेटेड फंड में निम्नलिखित सम्मिलित होते हैं, राजस्व, पूंजी, ऋण या उपरोक्त सभी। बताइए, हाँ जल्दी से बता दो। राज्य की जो संचित निधि होती है, कंसोलिडेटेड फंड होता है, जो आपको दो सौ छियासठ एक में दिया गया है, किसमें दिया गया है? जो आपको दो सौ छियासठ एक में दिया गया है, इसमें क्या-क्या शामिल होते हैं?
राजस्व, पूंजी, ऋण या उपरोक्त सभी। जल्दी से बता दो क्वेश्चन नंबर पंद्रह। हाँ तो बिल्कुल सही है, पूंजी शामिल, ऋण शामिल, राजस्व शामिल। पूंजी भी शामिल है, ऋण भी शामिल है और राजस्व भी शामिल है, ठीक है। हाँ, ऋणों के भुगतान भी यहां पर कर दिए जाते हैं, ठीक है। हाँ, एडवांस भी यहां पर कर दिए जाते हैं क्या? हाँ, एडवांस भी यहां पर कर दिए जाते हैं, यानी वेज एंड मींस एडवांसेस जो हैं वो भी संचित निधि का ही क्या होते हैं, भाग होते हैं। संचित निधि को संविधान के किस अनुच्छेद में परिभाषित किया गया है? संचित निधि को, अब देखो सीधी सी बात है, बड़ा भाई जो है वो आकस्मिकता में काम आएगा, आकस्मिक निधि। उससे थोड़ा सा बड़ा सब जनता की देखेगा, लोक लेखा निधि। अब बचा क्या? दो सौ छियासठ एक संचित निधि। दो सौ छियासठ एक संचित निधि की बात यहां पर हम कर रहे हैं। तो दो सौ छियासठ एक में संचित निधि, उसके बाद संचित है, फिर जनता का ध्यान रखेंगे, लोक लेखा निधि और आकस्मिकता में कौन आएगा? बेटा देख, छह या पांच या छह तारीख तक वैकेंसी आ जाएगी, नहीं तो फिर तो आचार संहिता लग जाएगी, ठीक है। चलिए, आकस्मिक निधि को संविधान के किस अनुच्छेद में परिभाषित किया गया है? आकस्मिक निधि को, आकस्मिक निधि को संविधान के किस अनुच्छेद में, वापस याद करो, दो सौ छियासठ एक संचित निधि, मतलब ऐसे दिमाग में बैठ जाना चाहिए बिल्कुल ऐसे, मतलब टकाटक तरीके से। दो सौ छियासठ दो लोक लेखा निधि, कौन सी निधि? लोक लेखा निधि। आंसर बताओ। हाँ, वेरी गुड, तो इसका सही जवाब है दो सौ सड़सठ दो में, टू सिक्सटी सेवन टू। यहां पर किसकी बात करेगा? आकस्मिक निधि की बात होगी अनुच्छेद दो सौ सड़सठ दो में। चलो, लोक लेखा निधि को संविधान के किस अनुच्छेद में परिभाषित किया गया है? लोक लेखा निधि को, अब तीनों आपके दिमाग में बैठ गई है, वही देखो, लोक लेखा की बात कर रहा है, यहां पर संचित है और इसका आंसर है दो सौ छियासठ दो। आ जाओ अब, अब आ जाओ, आइए, आपका स्वागत है।
स्वागत नहीं करोगे इस खतरनाक क्वेश्चन का। निधियों को उनके प्रकार के आधार पर सुमेलित कीजिए, उनके प्रकार के आधार पर। राजस्व, ऋण एवं अनुदान कौन सी निधि से संबंधित है? विधानसभा द्वारा प्राधिकृत करने तक नए व्यय करने के लिए रखी गई सुरक्षित निधि ये किसके लिए है? जमा भविष्य निधि, आरक्षित निधि का संबंध किससे है? और स्थानीय निकाय की आय का संबंध किससे है? क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने है, क्योंकि उसकी विज्ञप्ति जारी हो चुके हैं, फॉर्म फिल हो चुके हैं, तो उस पर राजस्थान पुलिस की विज्ञप्ति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। हाँ, क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने, ध्यान से पढ़ो, ध्यान से जवाब दो। रेवेन्यू, ऋण एवं अनुदान, कुछ समय पहले ही बात हुई थी। संचित निधि, अब देखो यहां से तो इस ऑप्शन के हिसाब से तो बैठ गया पूरा ही दो, पर हमें यहां समझना है, एग्जाम में ऑप्शन बदल सकते हैं, यहां वाले बदल सकते हैं, या दो जगह दो दिया जा सकता है। देखो विधानसभा द्वारा प्राधिकृत करने पर नए व्यय करने के लिए रखी गई सुरक्षित निधि भैया आकस्मिक निधि। कौन सी निधि? आकस्मिक निधि। जमा भविष्य की निधि और आरक्षित निधि लोक लेखा निधि, और स्थानीय निकाय की आय स्थानीय निकाय निधि। कौन सी निधि? स्थानीय निकाय निधि। क्लियर है? तो ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही है कि देखो राजस्व, ऋण और अनुदान का संबंध संचित निधि से है। विधानसभा द्वारा एक निश्चित रकम को प्राधिकृत करने तक नए व्यय करने के लिए रखी गई सुरक्षित निधि वो आकस्मिक निधि कहलाती है। जमा भविष्य निधि, आरक्षित निधि, लोकलेखा निधि और स्थानीय निकाय की आय स्थानीय निधि में चली जाएगी। नियंत्रक अधिकारी से अभिप्रेत है, नियंत्रक अधिकारी से अभिप्रेत है केवल विभागाध्यक्ष, विभागाध्यक्ष या अन्य प्राधिकारी जिसको नियंत्रण का दायित्व दिया हो, केवल कार्यालय अध्यक्ष या वित्त विभाग। बताइए। हाँ, नियंत्रक अधिकारी, विभागाध्यक्ष या अन्य प्राधिकारी जिसको नियंत्रण का दायित्व दिया गया हो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, विभागाध्यक्ष या अन्य प्राधिकारी जिसको नियंत्रण का दायित्व दिया गया हो क्या कहलाता है दोस्तों? नियंत्रण अधिकारी कहलाता है। ठीक है। सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम नियमों के परिप्रेक्ष्य में नियंत्रक अधिकारी का दायित्व क्या होता है? नियंत्रक अधिकारी का क्या दायित्व है? एक सौ अस्सी ईडब्ल्यूएस में अच्छे नंबर है तो एक सौ अस्सी ईडब्ल्यूएस में अच्छे नंबर है बेटा।
हाँ बताइए। हाँ वेरी गुड। हाँ इसमें व्यय एवं राजस्व पर राजस्व पर नियंत्रण करना, व्यय एवं राजस्व पर नियंत्रण करना यहां पर बताया गया है, व्यय एवं राजस्व पर नियंत्रण करना यहां पर बताया गया है, ठीक है। यानी राजस्व की वसूली को नियंत्रित करना, नियंत्रण करना, ठीक है। आहरण वितरण अधिकारी डीडीओ साहब, आहरण वितरण अधिकारी डीडीओ साहब निम्न में से किसको बनाया जा सकता है? अरे डीडीओ साहब किसको बनाया जा सकता है? आहरण एवं वितरण अधिकारी यानी डीडीओ किसे बनाया जा सकता है? हाँ बताइए। राजपत्रित, अराजपत्रित। हाँ तो देखो कार्यालयाध्यक्ष या फिर राजपत्रित अधिकारी, कार्यालय का अध्यक्ष या फिर एक गजेटेड ऑफिसर, राजपत्रित अधिकारी क्या बन सकता है? हाँ साथ ही एक चीज याद रखना, एक विभागाध्यक्ष भी आहरण वितरण अधिकारी होता है। क्या एक विभागाध्यक्ष भी आहरण वितरण अधिकारी होता है? तो ये भी आपको दिमाग में डाल लेना, ठीक है। हाँ क्लियर है। ओबीसी में 210, 200 से ऊपर वाले तो मस्त रहो, टेंशन ही मत लो। नियम नंबर दो, दो का सब सेक्शन 11 में यह बात की गई है, 2.11 में। आहरण वितरण अधिकारी निम्न में से कौन हो सकता है? विभाग का अध्यक्ष, कार्यालय का अध्यक्ष, कार्यालय अध्यक्ष द्वारा प्राधिकृत अन्य राजपत्रित अधिकारी या उपरोक्त सभी। अब बताओ पूरा सिस्टम यहां क्लियर हो जाएगा, इस क्वेश्चन में सारी बातें क्लियर हो जानी है।
हाँ जल्दी से बताओ, आहरण वितरण अधिकारी निम्न में से कौन हो सकता है? आहरण वितरण अधिकारी निम्न में से कौन हो सकता है? तो यह बात हमने अभी अभी क्लियर कर ली है। एक विभाग का अध्यक्ष भी डीडीओ हो सकता है, कार्यालय का अध्यक्ष भी डीडीओ हो सकता है। कार्यालय अध्यक्ष किसी राजपत्रित अधिकारी को बना दे, मान लो ये बीजी है, इसने कहा कि यार मेरे पास वर्कलोड ज्यादा है, हम आपको प्राधिकृत करते हैं डीडीओ बनाने के लिए, तो सरकारी ऑप्शन पर आ जाते हैं उपरोक्त सभी, विभागाध्यक्ष, कार्यालय अध्यक्ष, कार्यालय अध्यक्ष द्वारा, विभागाध्यक्ष द्वारा नहीं, कार्यालय अध्यक्ष द्वारा प्राधिकृत अन्य राजपत्रित अधिकारी क्या बन सकता है मेरे नौजवान खापटों? वो बन सकता है डीडीओ। आहरण वितरण अधिकारी का कार्य नहीं होता है, आहरण वितरण अधिकारी का कार्य कार्य नहीं होता है। पहला काम देखो, वेतन भत्तों एवं अन्य बिलों पर हस्ताक्षर करना, रोकड़ बही को प्रमाणिकता करना, प्रमाणित करना, वेतन या भत्तों एवं अन्य बिलों के अनुसार राशि वितरण सुनिश्चित करना और अधीनस्थ कार्यालय का प्रशासनिक निरीक्षण करना। कौन सा ऐसा मामला है? Very good very good. Session को लाइक शेयर करते रहो। डेली कितने बजे? डेली पांच बजे। General finance and accounts rule के आपको एक हजार क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। एक हजार क्वेश्चन का कारवां आज से प्रारंभ हो चुका है। एक हजार क्वेश्चन का कारवां आज से प्रारंभ हो चुका है, याद रखिएगा। कितने क्वेश्चन गुरुजी, कितने आदमी थे? नहीं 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 नहीं, कितने क्वेश्चन थे कालिया सर? एक हजार थे। तुमने कितने सही किए? पूरे एक हजार सही किए, फिर तो सही हो। आज के जमाने के गब्बर के आदमी हो तुम। ए भी नहीं है, अरे बावड़ो ए भी है। वेतन भत्तों अन्य बिलों पर हस्ताक्षर करने का काम होगा। भाई दादा कौन है ये? तक तो अंक सैनी जी गलत जवाब नहीं, सही जवाब है यहां पर अधीनस्थ कार्यालय का प्रशासनिक निरीक्षण करना। ये नहीं करेगा, ये ये भी करेगा, ये भी करेगा और ये भी करेगा, ठीक है। हाँ दो हजार कर दो, कहने से ही कर दो, मतलब है खाना पीना छोड़ दें, सोना छोड़ दें, पर्सनल लाइफ। एक हजार क्वेश्चन क्रिएट करना भाई, पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, पच्चीस, उसके बदले एक हजार नौ सौ नौ सौ पिचहत्तर क्वेश्चन एक्स्ट्रा, ठीक है। हाँ एक हजार ही बहुत है दादा, मरवाओगे तुम। कौन सा व्यय आवर्तक प्रकृति का नहीं है? कौन सा व्यय आवर्तक प्रकृति का नहीं है? जल्दी से भेजो।
कौन सा व्यय आवर्तक प्रकृति का नहीं है? वेतन भत्तों का भुगतान करना, बिजली पानी के बिलों का भुगतान करना, कार्यालय में एयर कंडीशन खरीदना, पेंशन का भुगतान करना। कौन से वे हैं जो आवर्तक प्रकृति के नहीं है? कौन से वे हैं जो आवर्तिक प्रकृति के नहीं है? भैया वेतन भत्तों का भुगतान करना लीगल है, इसको ऐसे समझो जो चीजें लीगल है। बिजली पानी के बिलों का भुगतान करना, तुम अपनी जनता के पैसों से अपनी सेवा के लिए ऐसे ही लगाओगे क्या? एक, एक बार खरीद सकते हैं, पर कार्यालय में एयर कंडीशन कर, क्रय करना, ये इसका सही जवाब है। ये आवर्तक प्रकृति का नहीं है, ठीक है। हाँ, तो वेतन भत्तों का भुगतान, उसके बाद बिजली पानी के बिलों का भुगतान, तो एयर कंडीशनर, कौन सा कंडीशनर? Air conditioner. ये आज के 25 क्वेश्चन, ये आज के 25 क्वेश्चन आपको मैंने करवा दिए हैं। चैनल पर नए होंगे, नहीं तो क्यों होंगे, पुराने होंगे, सब होंगे, ठीक है। धन्यवाद भाई प्रेमराज। दोस्तों याद रखिए, डेली शाम को 5 बजे general finance and accounts rule के क्वेश्चन का कारवां आज से प्रारंभ हो गया है, ठीक है। अब पहले मैं general finance and accounts rule को बिल्कुल क्लियर करवा देता हूं, ठीक है। तो ऐसे ही चैनल प्यार बनाए रखें, बस आप अपना प्यार बनाए रखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आकांक्षा की तरह ऐसा तो ना करें कि गुरुजी मैं तो किसी को भी नहीं भेजूंगी, कंपटीशन का मामला, मैं भेज दूंगा किसी को, ठीक है। कोई ना, सब बहुत अच्छे हैं और नॉट ट्रबल। माता पिता, भारत माता और महिलाओं का सम्मान करें। जय हिंद, जय भारत साथियों।